हेलो डियर फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं aam ka khatta meetha achar. इस रेसिपी में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं मैंने, जो कि आपको आसानी से घर पर ही मिल जाएंगे और ये अचार 10 मिनट में बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा और टेस्ट बिल्कुल वैसा ही आपको मिलेगा जैसा कि पहले दादी नानियाँ बनाती थी हमारे लिए। तो चलिए बिना देर के हम स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ एकता और आप देख रहे हैं look on to cook on. आम की लौंजी या खट्टे मीठे अचार को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिए एक किलो कच्चे आम। इनको मैंने रात भर के लिए पानी में छोड़ दिया था और उसके बाद इसे साफ़ कपड़े से अच्छे से सुखा लिया था ताकि जो आम की गर्मी होती है वो निकल जाए। अब इस आम की ऊपर की नोक हम निकाल लेते हैं सबसे पहले और उसके बाद इसे अच्छी तरह से छील लेते हैं। अगर आपको बहुत जल्दी बनाना है तो आप एक घंटे पानी में भिगो कर रखिए और उसके बाद इसे सूखे कपड़े से साफ़ कर लीजिए। अब हम इन सभी आमों को काट लेते हैं। आप जिस तरीके का अचार बनाना चाहते हैं उस तरीके से इसे काट सकते हैं। अगर आप गुठली सहित बनाना चाहते हैं तो गुठली सहित इसे सरोते से काट लीजिए और अगर आप बिना गुठली के आम की लौंजी बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़े उसके काट लीजिए। अगर आप बिल्कुल पेस्ट जैसी लौंजी बनाना चाहते हैं तो इसे किस लीजिए। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह का अचार चाहते हैं, लेकिन इस तरीके से बड़े-बड़े पीसेस वाला अचार बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ट्राई ज़रूर करें। गुठली को भी हम रखेंगे, गुठली को अलग हमें नहीं करना है क्योंकि इसकी गुठली भी बहुत टेस्टी होती है बनने के बाद में। तो इस तरीके से ये देखिए सारे आम हमने काट लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, आम को एक मलमल के कपड़े में या कॉटन के कपड़े में थोड़ी देर के लिए सुखा लेते हैं। बहुत ज़्यादा देर के लिए हमें नहीं सुखाना है, एक घंटे के लिए हम इसे सुखा लेते हैं। चाहे तो आप पंखा भी चालू कर सकते हैं। उसके बाद ये सूख चुके हैं। अब हम एक कढ़ाई लेते हैं। कढ़ाई में डालते हैं दो चम्मच सरसों का तेल। यहाँ पर हमें सरसों का तेल यूज़ करना है। जब सरसों का तेल अच्छी तरह से बॉईल हो जाए तो गैस बंद कर दें। थोड़ा सा ठंडा होने पे हम इसमें डाल देंगे आधी चम्मच कलौंजी, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च कलर देने के लिए, और अगर आप चाहें तो चार पांच दाने मेथी के भी डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं। जब सौंफ और कलौंजी भून जाए तो उसके बाद हम इसमें जो हमने आम काट कर रखे थे वो मिक्स कर देते हैं। सौंफ और कलौंजी को भूनने में बहुत टाइम नहीं लगता है, पाँच से दस सेकंड में ये भुन जाती है। आम को हमें बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। और कब तक पकाना है, जब तक कि आम थोड़ा सा गल ना जाए। अगर इस समय हमने इसे ज़्यादा पका दिया तो ये बिल्कुल घुल जाएगा। आम के जो टुकड़े हैं वो अलग-अलग बिल्कुल नहीं दिखेंगे। तो इसे हमें दो मिनट के लिए ही पकाना है। अब हम इसमें डाल लेते हैं एक चम्मच नमक, आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। इस समय गैस की फ्लेम हमें लो पर रखनी है। हमें आम का अचार खट्टा मीठा और तीखा बनाना है, इसलिए यहाँ पर मैंने एक चम्मच लाल मिर्च डाली है। अगर आप मिर्च कम खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी कम कर लीजिए। एक बात का और ध्यान रखना है फ्रेंड्स इस समय कि हमें इसे ढककर बिल्कुल नहीं पकाना है, इसे बिल्कुल ओपन में ही पकाना है। तीन मिनट हो चुकी है भूनते हुए। अब हम एक आम के टुकड़े को इस तरीके से दबा कर देख लेते हैं। ये थोड़ा सा दब रहा है, मतलब कि ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें शक्कर डाल लेते हैं। शक्कर यहाँ पर हमने कितनी डाली है? एक किलो आम था, जिसके लिए यहाँ पर मैंने तीन पाव शक्कर ली है। ये बिल्कुल परफेक्ट क्वांटिटी है। अगर आप इसे ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप शक्कर वाली नहीं, गुड़ वाला बनाना चाहते हैं तो इसकी जगह पर आप गुड़ डाल लीजिए, अचार उसमें भी बहुत अच्छा बनेगा। जब हम इसमें शक्कर डालते हैं तो उस समय हमें ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम हमें लो पर रखनी है और इसे लगातार चलाते रहना है ताकि शक्कर नीचे कढ़ाई में न लग जाए। इस तरीके से चलाते चलाते जब शक्कर पूरी तरीके से पिघल जाती है, पानी हो जाती है, तो हमें इसे गाढ़ा होने तक सुखाना है। गाढ़ा भी बहुत ज़्यादा नहीं करना, क्योंकि जब हम इसे ठंडा करेंगे तो ये और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो इसलिए जब इस तरह की हो जाए तो हमें समझ लेना है कि अचार हो चुका है। गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। अब इसे हम ठंडा होने देते हैं। ये देखिए, अब ये ठंडा हो चुका है, थोड़ा सा गाढ़ा भी हो चुका है, बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। आप इसे गरम-गरम भी खा सकते हैं और ठंडा करने के बाद भी खा सकते हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी बनेगा। एक बार आप बनाकर ज़रूर देखें। अब हम इसे कांच के बोल में या फिर कांच की बर्नी में रख लेते हैं। इसे बनाते समय एक बात का विशेष ध्यान रखें कि इसे एल्यूमिनियम के बर्तन में या फिर लोहे के बर्तन में ना बनाएं, क्योंकि आम खट्टे होते हैं और एल्यूमिनियम के बर्तन में वो रिएक्ट कर जाते हैं। और आयरन के बर्तन में अगर आप बनाते हैं तो इसका कलर थोड़ा काला सा आ जाता है। इसलिए अगर आपके पास स्टील का कोई बर्तन है तो आप उसी में अचार बनाएं। तो फ्रेंड्स, मुझे कमेंट कर कर आप ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए, क्योंकि इससे जो भी मेरा वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा और वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ हम मिलते हैं नई रेसिपी में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.